अलो दोस्तों कैसे आप लोग तो फाइनली फाइटर रिलीज हो चुकी है थेटरस में और मैंने आज 3D शो देखा था सुबर 10 बजे का शो था मेरा और उतना ज्यादा भीड नहीं देखने मिली मुझे मुस्किल से 20-25 लोग ही आया थे थेटरस में और चैसा कि मैंने एक्सपेक्ट किया था कि रितिक रोशन की मुवी है और बॉलिवूट की पहली एरियल एक्शन मुवी होने वाली है तो चाहिड सी बात है भीड होनी चाहिए उतनी एक्सपेक्टिशन थी बट 6 उगलियों के सा मुषिश की गई है भाई साफ देख करके मजा है अगर बात करें इसके फस्ट आप की तो फस्ट आप आपको काफी जादा पकड़ के रखता है क्योंकि इसमें स्टोरी बिल्डप की गई है और कैरेक्टर्स के बीच में इंटरेक्शन दिखता है और सेकेंड हाफ इसका थो तो मैं नहीं बूलूँगा बट क्लाइमेक्स कभी जिम बहुरी अच्छा यह तो था एक ओवर्विव आये सुरू से सुरू करते हैं तो फाइटर मुवी बेसिकली एर फोर्स पी ही बेजड है और इसका लोकेशन स्री नगर ही बताया गया है यह कहानी है कि स्पेशल एर फ पैक वाला जो इंस्पिरेशन लिया गया है वह काफी जादा वक करता है और आपको इमोशनल कनेक्ट भी करता है तो जाहिर सी बात है देशबक्ति वाला जोश और जुनून तो एक तम कूट-कूट के भरा बढ़ा एक चीज बोलना चाहूँगा कि सिदार तानन को अच्छ कि गई है लेकिन भले ही आप सबसे कनेक ना कर वाओ लेकिन ये दिखाना एक काफी अच्छा स्टेप था और ये वक भी करता है लेकिन मुवी के स्पेशली तीन कैरेक्टर्स जो में कैरेक्टर्स है अनिल कपूर को इस रूप में देखके बाई मजा आया उन्हाँ जिस तर ये आपको दिखाती है ये चीज काफी अच्छी लगी मुझे लगा कि एरियल एक्षन से पूरी तरह से ये मुवी भरी पड़ी होगी इसको बहुत अच्छे तरीके से युटिलाइज किया सिदात अनन ने और स्टोरी पे काफी ज्यादा फोकस करती है और जब ये इमोशन तो तीन सो क्रोड के बजट में इतनी अच्छी विजवल्स के साथ देखना आप भले ही कितनी भी कंपेर करो टॉप गन मैवरिक या टॉप गन से बट मैंने भी देखिये बट यहां पे जो दिखाया गया है इतने कम बजट में अगर हॉलिवूड की किसी मुवी को बनाने क साथ आपको देखना है तो एक दो किसीन सीन है इसमें तो अगर आपको चलेगा तो आप देख सकते हो यह थो अवड कर सकते हैं मस्त वाच मुवी है मैं इस मुवी को देने चा § 1 फ jestem कि महारं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए ख्याल रखिया आगर च